नमस्कार दोस्तों, YouTube channel DHEERAJ VERMA ACC में आपका स्वागत है। तो देखते हैं आज एक एक नियम पर आधारित सवाल। एक एक नियम जिससे क्या होता है, चार किलोग्राम चावल का मूल्य इतना है तो बारह किलोग्राम चावल का मूल्य कितना होगा। ऐसे सवालों को कहते हैं एक एक नियम पर। तो इसमें दो नियम होते हैं, एक तो होता है अनुलोम अनुपात और दूसरा होता है प्रतिलोम अनुपात। अब देखिए अनुलोम अनुपात क्या होता है, देखिए अनुलोम अनुपात वाले जो इस प्रकार के सवाल होते हैं, तो देखिए जब जिसमें इस प्रकार के सवाल दोनों निशान लगे हैं, यानी इधर भी और इधर भी, तो इसे कहते हैं अनुलोम अनुपात। अगर इसमें एक इस प्रकार से लगा और दूसरा इस प्रकार से लगा, यानी ऊपर की तरफ लगा है, तो इसे कहते हैं प्रतिलोम अनुपात। अब देखिए अनुलोम अनुपात और प्रतिलोम अनुपात होता क्या है। अनुलोम अन, अनुलोम को हम एक प्रकार से कह सकते हैं अनुक्रमानुपाती। अनुक्रमानुपाती अनुक्रमानुपाती क्या होता है? अनुक्रमानुपाती वह होता है जब हम इधर का आंसर बढ़ाएंगे तो इधर बढ़ जाएगा, अगर इधर का घटाएंगे तो इधर घट जाएगा। यानी अगर बढ़ाएंगे तो दूसरा बढ़ेगा, अगर घटाएंगे तो घटेगा। और जो प्रतिलोम होता है इसे हम कहते हैं व्युत्क्रमान व्युत्क्रमानुपाती। ठीक, इसका मतलब क्या होता है? व्युत्क्रमानुपाती मतलब होता है उल्टा होगा। ठीक, व्युत्क्रमानुपाती में मतलब क्या होगा? उल्टा होगा। अगर हम इधर का मान बढ़ाएंगे तो उधर घटेगा, अगर घटाएंगे तो बढ़ेगा। अब देखिए इसका डिटेल पहले देखते हैं। अच्छा पहले देखते हैं निशान किसमें कौन सा लगाना है। अब देखिए हमने बताया अनुलोम अनुपात मान क्या होता है, अनुक्रमानुपाती, जिसमें अगर बढ़ रहा है तो बढ़ेगा, घट रहा है तो घटेगा। अब देखिए अच्छे से समझिए, अगर चार किलोग्राम चावल का मूल्य चार सौ बीस है तो बारह किलोग्राम यानी चावल क्या हो रहा है आपका, बढ़ रहा है, तो बताओ मूल्य बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। जैसे चार किलोग्राम चावल जब लाते हो तो आपको देना होता है चार सौ बीस, अगर बारह किलोग्राम लाओगे तो क्या मूल्य बढ़ना बढ़ेगा यानी बढ़ेगा। यानी अगर इधर बढ़ा रहे हैं तो इधर बढ़ेगा, अगर इधर घटाएंगे तो घटाएगा घटेगा। इसे कहते हैं अनुक्रमानुपाती। यानी इसमें कौन सा निशान लगेगा, दोनों निशान नीचे की तरफ लगेंगे। एक अच्छा साथ में चैप्टर है, यहाँ पर समझिए अच्छे से। जैसे कोई दूरी है, अगर आप 30 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से जाते हैं तो समय कितना लगता है, तीन। अगर आप स्पीड बढ़ा देंगे तो बताओ समय बढ़ेगा? नहीं बढ़ेगा, समय घटेगा। यहाँ पर उल्टा होगा। देखिए 30 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से जा रहे हैं आप, 30 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, तो कितना समय लगता है, तीन घंटा। अगर आप स्पीड बढ़ा देंगे तो समय क्या होगा, कम हो गया। यानी यहाँ पर क्या हो रहा है, उल्टा हो रहा है। यानी यहाँ पर किस प्रकार से निशान लगेगा, देखिए एक इस प्रकार से लगेगा तो दूसरा किस प्रकार से लगेगा, इस प्रकार से। इसमें क्या है, अगर स्पीड बढ़ाएंगे तो समय क्या होगा और घटेगा। देखिए स्पीड हमने यहाँ पर बढ़ा दी तो समय का आंसर जो है वो कम आएगा। अगर यहाँ पर स्पीड कम कर दें तो समय क्या होगा, बढ़ जाएगा। इसे कहते हैं इस प्रकार से। ठीक, अब यहाँ पर समझिए, इसके कक्षा सात में जो दिया है वो इस प्रकार से दिया है, चार लिखेंगे, फिर अनुपात लिखेंगे, फिर बारह लिखेंगे, फिर चिन्ह के अनुसार उतारेंगे समानुपात एक चार सौ बीस, फिर अनुपात एक्स। इसमें क्या होता है, बाह्य बाह्य पदों की गुणा होती है और मध्य मध्य की, ठीक। तो यहाँ लिखेंगे चार गुणे यक्स बराबर बारह गुणे चार सौ बीस। तो यक्स का जब मान निकालेंगे तो बारह गुणे चार सौ बीस बटे चार, यानी चार से भाग देंगे तो कितना आ गया तीन, यानी यक्स का मान आ गया तीन दूना छः, तीन चक्कू बारह, यानी बारह सौ साठ रुपये। ये हमारा आंसर हो गया। यहाँ पर भी इसी प्रकार से समझिए अच्छे से, तीस लिखेंगे, फिर अनुपात चालीस। अब देखिए चार बारह लिखा, फिर चार सौ बीस यक्स, लेकिन यहाँ पर निशान कैसा गया ऊपर, यानी समानुपात यक्स फिर अनुपात तीन, अंदर अंदर की गुणा और बाहर बाहर की गुणा। तो लिखेंगे चालीस गुणे यक्स बराबर तीस गुणे तीन, यानी यक्स बराबर लिख देंगे तीस गुणे तीन बटे चालीस। अब देखिए जीरो से जीरो कट गया, ऊपर आ गया तीन तिया नौ बटे चार। जब चार से भाग देंगे कितना आ जाएगा, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, पॉइंट लगाएंगे कितना आएगा एक, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, यानी दो पॉइंट, ठीक, या हम इसको कह सकते हैं दो सही एक बटे चार घंटे, दो सही एक बटे चार घंटे, ये हो गया। अब देखिए अगर हम इस प्रकार से ना लगाना चाहें, पहले तो इसमें हम क्लियर कर लें। अगर क्लियर देखिए इसमें क्या होता है, हमको दिक्कत होती है कि अनुलोम का नियम लगेगा या फिर प्रतिलोम का। दूसरा तरीका हम बता रहे हैं, डायरेक्ट आंसर लिख लगाएंगे कैसे वो बता रहे हैं। देखिए इसमें ये होता है, सिर्फ आपको ये सोचना पड़ेगा कि आंसर कम आएगा फिर ज़्यादा, ये समझिए कैसे। देखिए मजदूरों की संख्या है पाँच और मजदूरी है बारह सौ पचास। अगर पाँच मजदूर हैं तो रुपया कितना मिल रहा है आपको बारह सौ पचास। अगर दो हज़ार रुपया मिल रहा है तो बताइए मजदूरों की संख्या कम होगी कि ज़्यादा होगी, ठीक। अब समझिए जब बारह सौ पचास रुपये मिलते थे तब कितने मजदूर थे, पाँच। अब दो हज़ार मिल रहा है यानी मजदूरों की संख्या क्या है, ज़्यादा होगी ना। तो यहाँ पर समझिए क्या होता है, जब ज़्यादा होता है तो जो दो संख्या दी होती है, जो दो संख्या दी होती है, देखिए आंसर कितना आएगा, देखिए पाँच था, यहाँ पर आंसर कितना आएगा, ज़्यादा आएगा। तो ज़्यादा के लिए क्या करते हैं, कम दर्जा नीचे, समझिए, यानी कितना बारह सौ पचास, ठीक, कम दर्जा नीचे, बाकी देखिए यक्स बराबर कम दर्जा नीचे, बाकी जो बचे, ठीक, यानी पाँच गुणे कितना बचा दो हज़ार, पाँच गुणे दो हज़ार। अब इसको काटेंगे तो आ जाएगा ढाई सौ, और ढाई सौ से जब काटेंगे यानी आंसर आ जाएगा आठ, यानी आठ मजदूर लगेंगे। ठीक, इसमें आपको ये नहीं सोचना है कि ऊपर के तरफ निशान लगाना है या फिर नीचे की तरफ। चलो आते हैं इस सवाल की तरफ। देखिए जब बारह मजदूर थे तो कितने दिन में काम समाप्त हो जाता था? दस दिन में। अगर वही काम आपको छः दिन में समाप्त करना हो तो बताओ मजदूरों की संख्या बढ़ाओगे या घटाओगे? देखिए पहले बारह मजदूर थे तो दस दिन में समाप्त होता था, अब छः मजदूर हैं तो मजदूरों की संख्या बढ़ेगी, यानी आंसर क्या आएगा हमारा? ज़्यादा आएगा। ठीक, ज़्यादा मतलब इससे ज़्यादा आएगा। ठीक, जो नहीं दिया होता है उसी में तुलना करते हैं और कम ज़्यादा कौन संख्या नीचे रखते हैं, जो दो संख्याएं दी होती हैं। अब आंसर क्या आना चाहिए? देखिए जब बारह मजदूर थे तो दस दिन में काम समाप्त होता था, अगर छः दिन में ही समाप्त करना है तो मजदूरों की संख्या क्या करना होगा? ज़्यादा। तो ज़्यादा के लिए हमने क्या बताया, यक्स बराबर लिखेंगे कम दर्जा नीचे, ज़्यादा के लिए कम दर्जा नीचे, और अगर कम है तो बड़ा दर्जा नीचे। तो ज़्यादा आ रहा है तो यानी कम दर्जा नीचे, यानी कौन सा होगा नीचे? छः, और बाकी जो संख्या बची उन्हें गुणा में लिख दें। ठीक, छः दून बारह, यानी आंसर आ जाएगा आपका बीस मजदूर। ठीक, बीस मजदूर। अगर बारह मजदूर थे तो दस दिन में काम समाप्त होता था, अगर बीस मजदूर लगा देंगे तो आपका छः दिन में काम समाप्त हो जाएगा। ठीक, अब निशान तो हमने बता ही दिया, अगर इस प्रकार से लगाएंगे तो यहाँ पर समझिए, देखिए यहाँ पर क्या, अगर मजदूरों की संख्या बढ़ा रहे हो तो मजदूरी बढ़ रही है, तो यहाँ पर जब मजदूरी बढ़ रही है तो यानी मजदूरों की संख्या जब इधर बढ़ रहा है, देखिए इधर जब बढ़ रहा है तो इधर भी बढ़ेगा। ठीक, और इसमें क्या होता है, इसमें देखिए ये हमारा कैसा है, ये हमारा अनुलोम है, और प्रतिलोम में क्या होता है, देखिए जब मजदूरों की संख्या बढ़ाया, मजदूरों की संख्या थी बारह तो दिन कितने थे दस। अब जब दिन हमारे कम कर दिए, हमने दिन कम कर दिए, लेकिन यहाँ पर मजदूरों की संख्या क्या, क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, नहीं उल्टा कर रहे हैं। देखिए दिन हमारे हुए हैं कम, तो इधर जबकि मजदूर मजदूरों की संख्या क्या हो रही है ज़्यादा, यानी यहाँ पर नियम को कैसा लग रहा है, प्रतिलोम लग रहा है। ठीक, बाकी हम चाहें तो डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।